नमस्कार आपका अख़बार पर आपका स्वागत है मैं हूं प्रदीप सिंग्ग आपने कभी देखा होगा आखों देखा तो नहीं दृश्चे होगा लेकिन फिल्मों में देखा होगा डॉक्यमेंटरीज में देखा होगा किताबों में पढ़ा होगा कि जब कोई सेना युद्ध हार जाती है हार कर भागती हुई सेना अपने पीछे और बड़ा उत्पात करती हुई जाती है वो हिंसा करती है आगजनी लूट पाट इस तरह का काम करती है आज का जो विपक्ष है भारतिय राजनीती का वो उसकी स्थिती कुछ उसी हारी हुई सेना की तरह है जो जिसे पता है कि वो युद्ध जीत नहीं सकती तो इसलिए वो विध्वंस के रास्ते पर जा रही है विध्वंस के लिए प्रयोक्षाला बनाया गया है बिहार को बिहार को प्रयोक्षाला बनाया जा रहा है जाती उन्मार पहलाने के लिए जाती में देश को विभाजित करने के लिए, समाज को विभाजित करने के लिए सनातन धर्म के विरोध से शुरू किया परही हो गिये पहले आपको याद होगा कि बिहार के सिख्षा मंतरी चंदर शेकर ने रामचरित मानस पर कीचड़ो उचाला उत्तर प्रदिश से उनको साहता मिली, स्वामी प्रसाद मौरियर ने वही काम किया अखले शेयादों ने करवाया उनसे दोनों ने देख लिया कि इसका फायदा नहीं हो रहा है तो उनको लगा कि फॉल्ट लाइन असल में क्योंकि सनातन धर्म पर आप आकर्मन करेंगे सनातन धर्म के लोग बहुत ही सहिश्णू होते है तो उस तरह से रियक्ट नहीं करेंगे जिस तरह से आप इसलाम या क्रिश्टियन्ची पर हमला करेंगे तो उसका जवाब जैसे मिलता है वैसे जवाब नहीं मिलेगा तो उनको बड़ी निराशा हुई तो उनको लगा कि फॉल्ट लाइन ज्यादा कहा है तो उनका जातियों के बीच पे है जातियों को अगर भड़काया जाए आपस में लड़ाया जाए तो अगर समाज जाति में बटेगा तो सनातन कमजोर होगा तो जो धार्मिक असमिता है वो कमजोर होगी तो धार्मिक असमिता कमजोर होगी तो बीजेपी और नरिंद मोदी कमजोर होगे भारत देश कमजोर होगा इससे उनको कोई मतलम नहीं है देश और समाज की चिंता उनको बिलकुल नहीं है देश और समाज की चिंता होती तो इसकी चिंता करते तो इस जातिय उन्माग को फैलाने के लिए एक समवैधानिक तरीका खो जा गया दूसरा राजनीतिक तरीका हो जा गया समयधानिक तरीका खो जा गया है जातिय गड़ना की बात करके बिहार में हो रही है करनाटक करा चुका है अपने पिछले कारिकाल में सिधर अमया ने कराया था और इसके अलावा कॉंग्रेस पार्टी ने जब 2004 से 2014 तक केंदर में सत्ता में थी तो उसने भी कराया था दोनों ने याद रखिए दोनों ने जो गड़ना हुई उसके परिणाम की घोश्रा नहीं की उसे सारवजनिक नहीं किया लेकिन सत्ता से बाहर जाते ही गड़ना की मांग करने लगे तो बिहार में गड़ना हो रही है पहले हाई कोर्ट ने रोका फिर परमिशन दे दी उसके बाद सुप्रिम कोर्ट में माम ला गया सुप्रिम कोर्ट ने कोई रोक नहीं लगाई तो अब इनको लग रहा है कि इसके जरीए जातिय उन्मात पैदा किया जा सकता है और जातिय उन्मात पैदा करके मंडल का जो दौर था उसको लोटाया जा सकता है ये बात ये भूल जा रहे हैं कि जिनके लिए कर रहे हैं उनको ये खेल समझ में आ चुका है खेल समझ में यह आ चुका है कि मंडल आयोग की सिफारिशें लागू होने के बाद पिछड़ा वर्ग में जो अतिव पिछड़ा वर्ग है जो संख्या की दृष्टी से छोटा है उसको कोई लाव उस आरक्षन का मिला नहीं उस आंदोलन का कोई लाव उसको पहुँचा नहीं पूरा लाव ले गई उपर की दो तीन चार जाती है और उनको मालूम है कि उनके साथ वही हो रहा है जो पहले होता रहा है उनको इंतजार करना पड़ा 25 साल पूरे 24-25 साल एक नरेंद मोदी के आने का कि वो आएंगे और अति पिछलों को उनका अधिकार दिलाएंगे क्या अधिकार दिलाया उनको संगठन में भागेदारी हिस्सेदारी दिलाए उनको सरकार में प्रतिनिधित्व दिलाया और सरकार में हिस्सेदारी दिलाए और विभिन सरकारी योजनाओं के जरिये उनकी जीवन स्थर में बदलाने का काम किया ये सब जमीन पर हो चुका है ऐसा नहीं ये वाइदे के स्थर पर नहीं है ये जमीन पर उतर चुका है अब उस से मकाबला कर नहीं पा रहा है विपक्ष तो उनको लगता है कि अगर आप खेल में जीत नहीं सकते हैं तो खेल को होने ही मत दीजिए खेल को बिगाड़ दीजिए पुर्वी उत्तर प्रदेश में कहावत है नखेलम नखेले देप खेलवाय बिगाड़क तो मतलब नखेलेंगे नखेलने देंगे खेल बिगाड़ेंगे तो खेल बिगाड़ने के लिए इस बात की चिंता की ये बिना किसका समाज पर देश पर क्या सर पड़ेगा देश और प्रदेश की प्रगती पर क्या सर पड़ेगा इस सब की चिंता की ये बिना कोशिश हो जाती है उनमाद बढ़काने की और उसमें देखिए किस तरह की मतलब दुर्भागी पूर्ने स्थिति ये देखिए कि मनोज्जा जो राज्यसभा के सदस्य है विश्विद्याले में प्रोफिसर है उनको विद्धोता का सर्टिफिकेट कौन दे रहा है लालू को टाले में सजा याफता है और साहित्य की विवेचना साहित्य की मिमांसा कौन कर रहा है आनन्द मोहन जो एक आईएस अधिकारी की हत्या के आरोप में सजा काटकर अभी लालू प्रसाद यादा और नितिश कुमार की किरपा से जेल से बाहरा है अब देखे इस दुर्भा वो गर्म महसूस करते है कि उनके नेता से उनको सर्टिफिकेट मिल रहा है किस से मिल रहा है इससे कोई मतलब नहीं उसकी अपनी क्या योग्यता है इससे कोई मतलब नहीं उसकी समाज में क्या स्थिती है इससे मतलब नहीं उसकी कानून की नजर में क्या स्थिती है इससे को क्यों रोको क्यों कि उनको मालूम है कि नौिको 24 में भी अगर नहीं रोक पाएंगे चोबिस में भी अगर नहीं रोक पाएंगे तो आगे पता नहीं कितने दशकों के लिए हमारी संभावना खत्म हो जाएगी। तो बिहार में जाती फॉल्ट लाइन जादा है तो इसलिए बिहार को चुना गया कि यहां से जाती का उन्मात पहलाओ यहां पर जाती हिंसा कि जाती की असमिता आक्रामक रूप से सामने आए इसकी कोशिश हो रही है तो कभी ठाकुर ब्रामन को लड़ाय जा रहा है कभी अनुपात बढ़ता जाएगा इसका प्रयास जो है बढ़ता जाएगा और अफसोस की बात यह है कि बिहार में सुशाशन बाबू का खिताब पाने वाले नितीश कुमार इसमें बढ़ चड़कर हिस्सा ले रहे है अब जरा राजनीतिक गनित को भी समझे जेडियू और आर नकारात्मक शर्ती की या किसी नकारात्मक प्रतिक्रिया की या किसी नकारात्मक एक्शन की कोई जरूरत ही नहीं थी लेकिन उसके बावजूद क्यों कर रहे हैं क्योंकि अंदर से डरे हुए अंदर से कमजूर है मालूम है कि ये गड़ बंधन का जो गड़ित है वो इस लिखाई दे रहा है कि बड़ा मजबूत है। लेकिन वो जमीन पर तो रसायन बनेगा या नहीं यह तो मद्दाता तेह करेगा। मद्दाता इसके बारे में क्या सोचता है इससे तेह होगा कि चुनाओ में इसका क्या सर पड़ेगा। इसी असर से डरे हुए है डरे हुए क्यों है उनको मालू है कि बिहार में बीजेपी के पास लीडर्शिप नहीं है लेकिन मैं लोकसभा चुनाओ की बात कर रहा हूं इस समय लेकिन लोकसभा चुनाओ की दिश्टी से उनको मालू है कि बीजेपी के पास जितना बड़ा लीड उसकी साख, तो नरेंद मोदी की आज जो विश्वस नियता है, जो साख है, वो इस समय देश में और किसी नेता की नहीं, प्रदेश में भी नहीं, पुरे देश के इस्तर पर राष्टे इस्तर पर भी नहीं। अब इसको इस बात से समझिए कि विपक्ष का के सारे दल इस बात से चिंतित और डरे हुए रहते हैं कि कहीं राहुल गांधी को प्रधान मंत्री पद के उमीदवार के रूप में कॉंग्रिस सामने न पेश कर दें। तो विपक्ष की कमजोरी का अंदाजा लगाई है। इसलिए वो किसी भी हद तक गिरने को किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है। उनको लग रहा है कि कुछ भी करना है। कैसे भी करना है। यह कानून की, नीती की, समाज की, देश की, यह सब चिंताबाद में कर और इसके लिए चुना गया है बिहार को, उनको लगा है सबसे आदर्श राजी बिहार है, जहां जाती संगर्ष को बढ़ावा दिया जा सकता है, यह जाती संगर्ष को फिर से उसकी आग सुलगाई जा सकती है। और उसमें सहायक बन रहे हैं मंडलवादी पार्टियों के जो नेता है, जिनके बारे में पिछला वर्ग का जो अति पिछला समाज है, वो उनका खेल समझ चुका है, कि यह हमारे लिए कुछ नहीं करने वाले हैं। उसने देखा है कि पिछले 25 साल में इन्होंने क्या किया। मंडल आयोक की सिफारिशें लागू होने के बाद आरक्षन और उसके अलावा जो राजनितिक सत्ता मिली, जो सरकार बनी, उसके बाद भी उनकी इस्थिति में बदलाव लाने का कोई प्रयास भी नहीं हुआ। होना तो बहुत दूर की बात है। इनकी ओर से कोई कोई इस तरह का प्रयास नहीं हुआ, इस बात को लोग समझ चुके हैं। और पिछले 9-10 साल में प्रधान मंत्री नरिद मोदी ने जिस तरह से इस समाज को जोड़ा है और जोड़ा है अपनी हिंदुतों की विचारधारा से, जोड़ा है अपनी सरकार की योजनाओं से, जोड़ा है अपनी सरकार की नीतियों से, जोड़ा है अपनी पार्टी की न है और उनका सिर्फ इस्तेमाल करने वाले कौन लोग है ये फर्क जो है इसी फर्क को मिटानी की कोशिश विपक्ष कर रहा है और किसी सकारात्मक कदम के जडिये नहीं नकारात्मक प्ता की राजनिती के जडिये कोशिश हो रही है और जो नेगेटिव होता है उसका अंत नेगेटिव ही आता है उसका परिणाम जो है वो नेगेटिव ही आता है वो कभी पॉजिटिव नहीं आ सकता सकारात तक नहीं आ सकता लेकिन विपक्ष इस समय हताश और निराश है उसक सामने विकल्प नहीं है. उसे लग रहा है कि अब एक मात्र हत्यार जो बचा है उसके पास वो है जाती का हत्यार. जाती की आग इतनी जलाओ कि उसमें सनातन की जो चत्री बनाई है प्रदान मंतरी नरिन मोदी ने और भाजपा ने वो जलकर खाक हो जाए. लेकिन ऐसा होने वाला नहीं क्योंकि उसको बचाने वालों की संख्या पिछले साथे नौ साल में कई गुना बढ़ गई है. वो बीजेपी के वोट शेयर में परिलग चिकता होता है. पता चलता है कि बीजेपी का यह जनाधार बढ़ा है, उसमें सबसे बड़ा योगदान इन अति-पिछडी जातियों के लोगों का है. और उन्हों ने एक बात को अच्छी तरह से समझ लिया है कि उनका हित नरिन्द, मोदी और भारती जनता पार्टी के साथ है. जब तक कि कोई ऐसी बाटी, कोई ऐसा नेता नहीं आ जाता, जो इससे बहतर करने की कुवत रखता है, इससे बहतर करने की क्षमता रखता हो. तब तक उनके मन पर कोई असर पड़ेगा इन बातों का, ऐसा लगता नहीं और यही कारण है यही लोगों की यही धारना है जिससे विपक्ष की बेचैनी और ज़्यादा बढ़ जाती है तो यह जो गडबंधन की बाते हैं यह सब भावरण है दिखावा है मैं बार-बार कहता हूँ और फिर कह रहा हूँ यह गडबंधन जो इंडिक एलाइंस बना है यह हो या ना हो लोगसभा चुनाओ के परिणाम पर कोई असर नहीं पढ़ने वाला और गडबंधन कैसे होगा आप देखे कितना चल पाएगा अभी तक सीटों के बटवारे की बातचीत नहीं हो पाई है मैं प्रशांत किशोर की उस बात से बिलकुल सहमत हूँ कि उन्होंने कहा कि जितनी देर करेंगे ये लोग सीटों के बटवारे में उतना ज्यादा नुकसान होगा और रोज के हिसाब से नुकसान हो रहा है और सीटों का बटवारा या सीटों का तालमेल जल्दी होने वाला है ऐसा दिखा ही नहीं देता कम से कम यह जो पाँ लेकिन सभी राज्यों में जिन राज्यों में ये इस गटबंधन के घटक दल हैं, उन सभी राज्यों में हो जाएगा ऐसा लगता नहीं। CPM पहले से घोशना कर चुकी है कि वो TMC के साथ चुनाव नहीं लड़ेगी, बंगाल में TMC के साथ नहीं लड़ेगी, केरल में Congress के साथ नहीं लड़ेगी, तो कुल मिलाकर इस्थिती ये है कि विपक्ष का कुनबा एक होने की जितनी कोशिश कर रहा है उतना बटा हुआ है। और उतनी ही उसकी निराशा और हताशा बढ़ रही है और उतना ही उसके मन में नकारात्मक बिशार आ रहे हैं। तो आप देखते रहे हैं इस जाती की आग को भड़काने की आने वाले दिनों में कोशिश और जादा होगी। बिहार से जो ये जाती उनमाद की जो आला भड़काने की कोशिश हो रही है इस उमीद में इस आशा में कि ये आग धीरे धीरे पहलेगी उत्तर भारत के दूसरे रज्यों में वहां तक पहुंचेगी और जब ये ये विक्राल लूप लेगी तो भारती जन्ता पार्टी का जो कोर इशू है नरिद मोदी की जो सबसे बड़ी ताकत है सांस्कृतिक राष्टवाद और हिंदुतु उसका जो आग्रह है उसकी जो अस्मिता है हिंदुतु की सांस्कृतिक राष्टवाद की वो बहुत कमजोर हो जाएगी और जाती अस्मिता उस पर बहुत भारी पड कि ये शेक चिल्ली के सपने जैसा है, विपक्ष कोशिश भले करता रहा है, लेकिन वो उसको ये याद रखना चाहिए, कि ये 1990 का बिहार नहीं है, ये 70 और 80 के दशक का भी बिहार नहीं है, जहां जाती उन्मात पहलाना, जाती जगड़े कराना बहुत आसान था शयद, आज मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जाती का की असमिता खतम हो गई है, या जाती का आगरह खतम हो गया है, या जाती के आधार पर वोट पड़ेगा ही नहीं, मैं कह रहा हूं सिर्फ जाती के आधार पर वोट नहीं पड़ेगा, ये मद्दाता को ये बात समझ में आ गई है, उसके उसके अपने रूज मर्रा की जो समस्याएं हैं, उसके जीवन स्तर की जो समस्याएं हैं, उसके बच्चों के भविश्य की जो समस्याएं हैं, वो जाती पर ज्यादा भारी पड़ रही हैं और इन्ही के आदार पर वो उसके वोट का फैसला हो रहा है और आगे भी होने वाला ह तो विपक्ष की ये जो कोशिश है कि जो बड़ी लकीर खीची है नरेद मोदी ने उसको छोटा कर दें उसमें उसको सभलता नहीं मिलने वाली इस अंक में इतना ही अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ तब तक कलिया अर्मती दीजिए आप संरोध है कि ये चैनल देखिए शेर कीजिए लाइक कीजिए और सबस्क्राइब जरूर कीजिए नमस्कार